साथ ऐसे कौन से वाक्य है जो माता पिता ने अपने बच्चों को नहीं कहना ची इसके बारे में आज बात्चीत करते हैं मेरा मैं डॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेक्सरोग सम्मोहन तथा व्यसनव मुक्चित अग्य हूं महाराष्ट में मुंबेपुने अकुला यहां प्रैट्टिस करता हूं बच्चों को परवरिश करते हैं तो हमको बहुत साथानी से परवरिश करना चाहिए बच्चे गिल्ली मिटी का गोला है उसको जैसा आकार देंगे पैसा हो बनते हैं कोई भी शब्दा आप उनको बोलो तो वह उनके वह अंदर जाके बैट जाता है और उनको वह सच लगता है और ऐसे शब्द कभी बुरे हम जब बोलते हैं तो उनको सच्ची लगने लगते हैं और फि गलत शब्द का इस्तेमाल मत करो या बुरे शब्दों का इस्तेमाल मत करो तुम मुर्ग है उनको अकल नहीं है उनको समस्ता नहीं है तो ऐसे शब्दे जब आप बोलते रहते हैं, तो उसको दिल को लग जाता है, उसको समस्तानी मुरख क्या है, मगर समस्ता कुछ भी गडबढ है, अकल नहीं है, इतना समस्ता नहीं क्या है, जब हम बोलते रहते हैं, तो एक दम अंदर तक उसके घुश जाता है, तो गदा है, तो को समाझता नहीं गदा क्या है, मगर जब हम बोलते हैं तो उसके अंदर तक वो पहुंचता है, तो ऐसे कोई भी गलत शब्द का इस्तेमाल कभी भी नहीं करना है, नमबर दो, कभी भी उसके कुरुती या उसका बरता हो जो है, उसके प्रतिक कुछ बोलना नहीं चाहिए, या comment नहीं पास करना है, जब गलत comment, तो बरब चलता नहीं, तू दिखने में ठीक नहीं है, तू चलता तो पगले जैसा चलता है, या तू से लगता है कि, जैसा घुड़े से चल रहा है, गदा है क्या, मतलब ऐसा उसका बरता हो करना, या खाने के समय कुछ comment पास करना, या नाने के समय कुछ इसनान करता है तो कॉमेंट पास करना कितना स्लोरी नाते रहता है संडास में जाके बढ़ेंगा तो इतना समय बैठते रहता है मतलब कोई भी ऐसे एक्षन उसकी है तो वह एक्षन के प्रति कुछ भी ऐसे गलत शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए उसको जाता है कि मेरे में कुछ तभी कमी है और फिर वो उसके दिमाग में पक्का जाकर बैठता है नंबर तीन मैंने पता नहीं हमारे यहां तु तुने क्यों जन्म लिया मां बोलते है मेरे पेट में तुने क्यों जन्म लिया ऐसा लगा तो मेरे जनम में आने ही नहीं चा है और उसका पूरा Аसर उसके उ पर दुमाआ के उपर रोच और कितना भिवार बीबार Medium पड़ता है ड्woord नप्र यह करते हैं उस plays व्हें घ्टी यह पर हरते इतना फोडिय の अन यह जाता है और हम गटा कशने क्ता के पर है वंदैक और अच्छा में नहीं है और मैंने वैसा होना है और लेचाने के उसके नहीं कि आया भेल कि स्वाभिन सीधान है अभन को स्वामे करो, और भी संगर वह झाती है और था सर दे नहीं हूं और मैंने शहोना चाहे कि शेल की ह neat रहती है और हम उसको और लिष नीचे बताते हैं नमरtant जटक्तूज तो इसा करए तो मैं तुमको छोड़के चल कर जाऊंगा मान, बच्छों को मा इया पिता इसा करता है तो मेंने आँ मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया है इतने ये पच्चे परेशान करते रहते हैं लगता है कि मैं कहीं चले जाओं इस तरह के सेंटेंस जो है ये उनको बहुत बुरे लगते हैं मैं तुमको छोड़के चले जाओंगी मां बोलती है ना जब बहुत फ्रस्टे हो जाती है तो सा्थावा फाल्स इस देना जुटे आशवास हो रिए ये खरिटके लांगा है तु निकल जाता है आप तुमारे लिए में पैन लांगा इसा कुछ ना कुछ जब आप बोलते प्रामीस करते लाते नहीं है तो उनका आपके उपर का टरस्स निकल जाता है और जेब टरस्श सब्सक्रारीजर्टर उसको किम्मत रिते हैं वह वहाद निष पड़ कोई दिरिति डिए निलाव धिश्वास के शौन फैसली तो उसको टेती है तौको बंद करने इसा अच्छ सक्षे कंनि किम्मत को यह को तो योंकि किमत आपने ही गमा दिया है आठधा पॉइंट है Self Fulfilling prophesy मत करो मतलब ऐसा कोई भविष्य मत बताओ को सच्छे हो जाएगा तू इस तरह का करेंगा तो डेफिनेटली पक्का तू फेल हो जाएगा तू इस तरह का करेंगा ऐसा तो गिर जाएगा, तू इस तरह का ऐसा करेंगा तिरे को चोटा जाएगे, तू इस तरह का करेंगा लोग तरे को पागल बोलेंगे, तू इस तरह का करेंगा तू फेल हो जाएगा, तू ऐसा करेंगा तो अच्छे दिखेंगा ने, ऐसा जो भी ह बने जाएगा इसा हो जाएंगा इसा जब मार मार बोलते रहते है तो फ्रॉब्ललमेट्ट को घदा है ड़े सा कर रहा है तो पता नहीं तो गराए बन जाएगा गदेश रहेगा मैं हर्दम को, अक शिवाजी महराज की माता जी थी, मा जी जृँ Bernard उसने कभी ऐसा बोला ने शिवाजी महराज को, उसमालते बलते राजे इदर आईये, राजे बैठी थी तो उसको बच्ठम सी राजा बोलते कि और बच्पन सी वह उसको उस्पर से सुनती थी उस तरह से उसका मांसन्मान करती थी उस तरह से नुन के दिमाग में जाता था हो तो राजी बन गए मेर rookie क्लお के अंकल नहीं ही समझता, सब्गी सब्सक्राइन तो ऐसा करेंगा तो आधि yes कभी आएंगे ने मैथेमेटिक्स तो ऐसा करेंगा इंग्री स्रव को भी जमें गई नहीं ऐसा करेंगा तो प्यून बनेंगा चप्रासी तो ऐसे जब हम भविष्य बताते हैं तो यह पौईजन शब्द है तो यह ऐसे आठ जो है वह विशारी शब्द है जिसका बहुत बुर असर होता है और यह आठ के आठ वाके जो अलग-अलग मैंने बता है यह माता पिता ने या कोई बड़ों ने अपने बच्चों के परति कभी इस्तेमाल करना ही नहीं है यह वीडियो सभी माता पिताओं को आप सर्कूलेट करो सभी लोगों को शेयर करो ताकि हमारे देश मे जन लेने वाला हर बच्चा एक पाउरफुल नागरिक बने थैंक यू वेरी माइच्ट